बॉलीवुड किंग Shahrukh Khan की ब्लॉकबस्टर फिल्म JAWAN के 18वें दिन के कलेक्शन के आंकड़े आ चुके हैं। शाहरुख के नाम एक और रिकॉर्ड जुड़ गया है। फिल्म JAWAN ने सबसे तेजी के साथ 1000 करोड़ कमा लिए हैं और इस मामले में पठान को भी पछाड़ दिया है। JAWAN केवल हिंदी में ही नहीं बल्कि तमिल और तेलुगु में भी ब्लॉकबस्टर साबित हुई है। फिल्म का तीसरा हफ्ता चल रहा है, लेकिन इसकी रफ्तार में जरा सी भी कमी नहीं आई है। घरेलू कलेक्शन के मामले में JAWAN केवल पठान को ही नहीं बल्कि GADAR-2 को भी पछाड़ दिया है। 18वें दिन के आधिकारिक आंकड़े केवल चौंकाने वाले नहीं बल्कि ऐतिहासिक हैं। शाहरुख की JAWAN की 18 दिन की कुल कमाई 1005 करोड़ हो चुकी है, जबकि पठान का लाइफ टाइम कलेक्शन 1050 करोड़ है। फिल्मी जानकारों की माने तो आने वाले 10 से 15 दिनों में JAWAN की कमाई 1500 करोड़ हो जाएगी। वहीं सनी देओल की GADAR-2 शाहरुख की JAWAN से बहुत पीछे रह गई है। GADAR-2 को रिलीज हुए 45 दिन हो गए हैं और उसका कुल कलेक्शन 681 करोड़ मात्र है, जबकि पठान ने 1050 करोड़ कमा लिए थे। और इस तरह GADAR-2 कमाई के मामले में इस साल की तीसरी सबसे बड़ी फिल्म होगी। दोस्तों, बताते चलें कि सनी देओल की GADAR-2 को मोदी सरकार ने भी प्रमोट किया था और यही वजह थी कि देश के पार्लियामेंट में सनी देओल की GADAR-2 को दिखाया गया था। बावजूद उसके Shahrukh Khan की JAWAN तमाम तर अटकलों के बावजूद सुपर डुपर हिट रही और कमाई के मामले में इस साल की ही नहीं बल्कि बॉलीवुड के इतिहास की सबसे कमाई करने वाली एकमात्र फिल्म बन गई है। और Shahrukh Khan बॉलीवुड के एकमात्र ऐसे अभिनेता बन गए हैं जिसने बॉलीवुड को सबसे ज्यादा कमा कर दिया है। पठान और JAWAN के बम्पर हिट के बाद Shahrukh Khan जहां हैट्रिक के तौर पर डंकी की तैयारी में लगे हुए हैं, वहीं खबर है कि डंकी की कहानी लीक हो गई है। हालांकि कुछ का यह भी मानना है कि फिल्म प्रमोशन का यह नया तरीका है ताकि फिल्म की पूरी कहानी को लेकर लोगों में उत्सुकता बनी रहे। डंकी को लेकर जो जानकारी हमारे पास है, आइए आपसे साझा करते हैं। गुजारिश करते हैं कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। Shahrukh Khan की अगली फिल्म डंकी की कहानी पंजाब से जुड़ी है। बताया जा रहा है कि ये एक हास्य फिल्म है जिसमें थोड़ी कॉमेडी और ढेर सारे इमोशंस हैं। ये फिल्म उन लोगों के बारे में है जो एक बार घर और देश से बाहर तो चले जाते हैं, लेकिन उनकी मातृभूमि यानी आबाई वतन उन्हें फिर वापस बुलाती है, लेकिन आना बड़ा मुश्किल हो जाता है। मीडिया में आई खबरों के मुताबिक Shahrukh Khan इस फिल्म में एक ऐसे पंजाबी की भूमिका में हैं, ऐसे किरदार में हैं जो कनाडा जाना चाहता है, लेकिन उसके पास सही कागजात नहीं हैं। ऐसे में वो चोरी छुपे डंकी फ्लाइट का इस्तेमाल करता है। डंकी फ्लाइट का मतलब होता है कि किसी एक देश में जाने के लिए छोटी-छोटी जगहों पर चोरी छुपे रुकते हुए अंततः वहां तक चले जाने को ही डंकी फ्लाइट कहा जाता है।
इसमें लोग किसी देश का टूरिस्ट वीजा लेकर निकलते हैं और वहां से होते हुए अवैध रूप से किसी अन्य देश में पहुंच जाते हैं। दुनिया में हर साल लाखों लोग ऐसे ही रास्तों से एक देश से दूसरे देश में पहुंचते हैं। Shahrukh Khan फिल्म डंकी में ऐसे ही एक व्यक्ति के किरदार में हैं, रोल में हैं। लेकिन जब वो एक बार कनाडा पहुंच जाते हैं तो वहां से वापस आने में उन्हें बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इसमें क्या मुश्किलें आती हैं और क्या वो इंडिया लौट पाते हैं, यही डंकी में दिखाया गया है। फिल्म का निर्देशन राजकुमार हिरानी ने किया है। बताया जा रहा है कि फिल्म 22 दिसंबर को रिलीज होगी। बताते चलें कि फिल्म डंकी के डायरेक्टर राजकुमार हिरानी किसी तारीफ के मोहताज नहीं हैं। बॉलीवुड के सबसे शानदार डायरेक्टरों में उनका शुमार किया जाता है। उन्होंने मुन्ना भाई एमबीबीएस, लगे रहो मुन्ना भाई, थ्री इडियट्स और पीके जैसी शानदार फिल्में दी हैं।